हेलो बच्चों, मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बीती ताही बिसारी दे, आगे की सुधि ले। यह पंक्ति है कवि गिरधर की। इसमें उन्होंने बतलाया है कि जो समय हमारे लिए अच्छा नहीं था, यानी जो हमारा बुरा समय था, जो हमारे जीवन की बुरी यादें हैं, उन सारी यादों को छोड़कर जीवन में आगे बढ़ने में ही भलाई है। ठीक इसी भाव को लेकर के कवि हरिवंशराय बच्चन जी ने भी एक कविता लिखी है, जिसका शीर्षक है, जो बीत गई सो बात गई। इस कविता के संदेश से संबंधित वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। इसके साथ ही साथ इस कविता के अर्थ से संबंधित वीडियो भी मेरे चैनल पर बहुत पहले ही अपलोड हो चुका है और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो जिन बच्चों ने इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है, वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ और लिंक को क्लिक करके पूरे वीडियो को देखें, क्योंकि यह पार्ट आपके परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कविता के अर्थ को बतलाने के बाद और कविता का क्या संदेश है, इसे समझाने के बाद मुझे लगा कि मैं इस कविता का सारांश भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूँ, ताकि परीक्षा में कहीं से भी कोई प्रश्न आए तो आप उसका उत्तर लिख सकते हैं। इसके साथ ही साथ मैं आप लोगों को यह भी बताना चाहती हूँ कि इस पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर चर्चा का वीडियो कुछ ही दिनों में अपलोड होने वाला है। तो जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं, वे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि समय समय पर आप लोगों को मेरे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो आज मैं आप लोगों के समक्ष इस कविता का सारांश प्रस्तुत करने जा रही हूँ। तो चलिए आरंभ कर रही हूँ कवि हरिवंशराय बच्चन जी द्वारा लिखित कविता जो बीत गई सो बात गई का सारांश। सारांश, हरिवंशराय बच्चन की कविता जो बीत गई सो बात गई में संसार की नश्वरता और प्रकृति की परिवर्तनशीलता को विशेष रूप से दर्शाया गया है। यानी जो कविता की पंक्ति है, जो बीत गई सो बात गई, इस पंक्ति में क्या अर्थ निहित है? इस पंक्ति में यही अर्थ निहित है कि जो बीत गया उस बात को भूल जाने में ही हमारी भलाई है। तो क्यों भलाई है? क्योंकि हमें इस सत्य को जानना चाहिए कि संसार में सब कुछ नश्वर है, यानी नष्ट होने वाला है। इस संसार में कुछ भी स्थायी नहीं है। तो हमें भी इस सत्य को मानकर जीवन में हमेशा आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए। यदि हम किसी बात को लेकर रुक जाएं तो हम जीवन में कभी आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। मनुष्य के जीवन में अनगिनत घटनाएं घटती है, जिसमें से कुछ सुखद होती है और कुछ दुखद होती है। तो हमें दुखद घटनाओं को भूल कर ही जीवन में आगे बढ़ना चाहिए और जो सुखद घटनाएं हैं उन्हें अपने साथ लेकर आगे बढ़ते हुए जीवन को अच्छा बनाना चाहिए। आप लोगों ने भी देखा होगा कि जब एक व्यक्ति काफ़ी दुखी होता है तो वो अपने साथ अपने आसपास के व्यक्ति को भी दुखी कर देता है, लेकिन उसी जगह पर कोई प्रसन्नचित्त वाला व्यक्ति अपने आसपास के माहौल को भी सुखद बना देता है, प्रसन्नता से भर देता है। तो जो लोग दुखी होते हैं उनके समक्ष कोई जाना नहीं चाहता, लेकिन जो प्रसन्न चित्त वाले व्यक्ति होते हैं उनसे हर कोई बात करके प्रसन्न होता है। तो इसी बात को आप समझ लीजिए कि जीवन में दुखद घटनाएं हमारे जीवन को भी दुखी बनाती है और हमारे आसपास के वातावरण को भी दुख से भर देती है। तो कवि का यही कहना है कि जीवन की नश्वरता, प्रकृति की परिवर्तनशीलता को अपनाकर, इस सत्य को मानकर ही हमें जीवन में आगे बढ़ना चाहिए और जीवन में तरक्की करनी चाहिए। प्रकृति का शाश्वत नियम है मिलना और बिछोड़ना, जैसे जन्म और मृत्यु। यह अटल सत्य है, पर हम संसारी मनुष्य मृत्यु व बिछुड़न से अत्यंत व्यथित हो उठते हैं। अपने किसी प्रिय की मृत्यु या बिछुड़न से रो उठते हैं। ऐसा लगने लगता है कि हमारे जीवन की गति रुक गई हो, हम निराशा से भर जाते हैं। ऐसे में कवि ने आसमान और सितारों के उदाहरण से हमारे भीतर जीवन के प्रति आस्था जगाते हुए समझाते हैं कि आसमान में अनगिनत तारे हैं और प्रतिदिन न जाने कितने तारे टूट कर विलीन हो जाते हैं। तो प्रकृति का यह जो सत्य है क्या है? जन्म और मृत्यु, मिलन और बिछुड़न, ये अटल सत्य है। इस सत्य को मानकर हमें चलना चाहिए। लेकिन संसारी मनुष्य जो संसार में जीवन यापन कर रहे हैं, उन मनुष्यों के लिए कहा जा रहा है कि वो इस सत्य को जानते हैं, सत्य को जानते हुए भी अपने किसी प्रियजन से बिछड़ने पर वे व्यथित हो उठते हैं, रो उठते हैं। वे अपने आप को समझा नहीं पाते हैं, बल्कि निराशा से भर जाते हैं। ऐसे में ही कवि ने हमारे सामने आसमान का उदाहरण दिया है कि आसमान में अनगिनत तारे हैं और प्रतिदिन न जाने कितने तारे टूटकर आसमान से अलग हो जाते हैं। जो तारे टूट जाते हैं वे पुनः आकाश से कभी मिल नहीं पाते, परंतु आकाश उन टूटे तारों के लिए शोक नहीं मनाता है, बल्कि जो तारे आसमान में हैं उन्हें ही लेकर उसी में खुशी ढूंढ लेता है, अर्थात तारों के साथ उपस्थित रहता है। अतः बीते हुए दुखपूर्ण समय या प्रियजन जो बिछुड़ गए हैं उन्हें याद करके जीवन को निराशा से भर लेना उचित नहीं है। जीवन आगे बढ़ने का नाम है। तो आसमान से टूटे हुए तारे वो आसमान से अलग हो जाते हैं, वे पुनः आसमान में कभी जाकर मिलते नहीं हैं। यह जानते हुए भी, यह समझते हुए भी आसमान क्या करता है, कभी भी इस बात के लिए दुखी नहीं होता है, निराशा से नहीं भरता है, बल्कि उनके पास जो तारे हैं, उनके समक्ष जो तारे उपस्थित हैं, उन तारों को लेकर हमारे सामने प्रतिदिन रात में उपस्थित होता है। तो वह कभी निराशा से नहीं भरता और हमें प्रेरणा देता है कि हम भी जीवन में कभी भी निराश ना हो, बल्कि हमारे प्रियजन हमसे बिछुड़ गए हैं, इस बात का हमें दुख है, दुख होने के बाद भी हमें क्या करना पड़ता है? जीवन में आगे बढ़ना पड़ता है। अपने जीवन की गति हमें रोकनी नहीं चाहिए, क्योंकि जीवन आगे बढ़ने का नाम है, रुकना तो मौत है। ये सत्य जो है हमें मान लेना चाहिए और जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की प्रेरणा जो है हम जहाँ से भी लें, उसे लेकर हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो ये प्रेरणा हमें आसमान से भी मिल सकता है, किसी बाग बगीचे फुलवारी से भी मिल सकता है। कवि ने बगीचा का उदाहरण दिया है कि प्रत्येक बगीचे में न जाने कितनी कलियाँ सूख जाती है, कितनी लताएँ रोज सूख या मुरझा जाती है। सूखी कलियाँ पुनः कभी नहीं खिलती है और ना ही मुरझाई लताएँ पुनः हरी भरी होती है। लेकिन बगीचा या फुलवारी इन सूखे कली फूलों के लिए छाती नहीं पीटता है, बल्कि अन्य कलियों व लताओं के साथ हमारे मन को प्रफुल्लित करता है। तो पहला उदाहरण कवि ने इस कविता में किसका दिया? आसमान का। दूसरा उदाहरण दिया है फुलवारी यानी बगीचा का। आप लोगों ने भी देखा होगा कि जब आप किसी पार्क में जाते हैं, किसी फुलवारी या बगीचा में जाते हैं, तो वहाँ अनगिनत फूल के जो पौधे होते हैं और उन पेड़ पौधों में अनगिनत फूल खिले होते हैं। कितनी लताएँ होती हैं, उन लताओं में भी फूल खिले होते हैं। लेकिन आप लोगों ने इस बात पर भी ध्यान दिया होगा कि उस पेड़ के नीचे, पौधे के नीचे कितनी सूखी हुई कलियाँ, मुरझाए हुए फूल गिरे पड़े रहते हैं, कितनी लताएँ मुरझाई दिखाई देती है। लेकिन फुलवारी इन मुरझाई लताओं के लिए दुख से छाती नहीं पीटता है, बल्कि हम सब के लिए, हम सबको प्रसन्नता प्रदान करने के लिए वह पुनः अपने फूलों के साथ हमारे समक्ष उपस्थित रहता है। तो हमारा जीवन भी ऐसा ही होना चाहिए। हमें भी फुलवारी से प्रेरणा लेनी चाहिए और जीवन में हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। अतः हमारे जीवन के अति प्रिय जो फूल के सदृश थे, पर वे जब हमारा साथ हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देते हैं तो हमें बहुत पीड़ा होती है। पीड़ा होने के बावजूद हमें जीवन को जीना होता है। अतः संसार की नश्वरता के सत्य को मानकर जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। जो हमारे आत्मीयजन हमारे साथ हैं, उनमें अपनी खुशी तलाश करनी चाहिए। यहाँ पर कवि ने आसमान का उदाहरण दिया, बगीचा का उदाहरण दिया। तो आसमान के तारे के सदृश, बगीचे के फूल के सदृश ही हमारे प्रियजन भी होते हैं। और ये प्रियजन जब हमें छोड़कर चले जाते हैं, हमसे बिछुड़ जाते हैं, तो हमें सच में बहुत दुख होता है। लेकिन जो आत्मीयजन, जो प्रियजन हमारे साथ हैं, उनके लिए भी हमारा कर्तव्य है, उनके लिए भी हमारा दायित्व है और हमें उनकी तरफ देखना चाहिए और देखकर जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। यानी जो चले गए हैं वे हमें दुख दे रहे हैं, उनसे हमें निराशा मिल रही है, लेकिन जो आत्मीय जन हमारे समक्ष हैं उनको देखकर हमें अपने मन में आशा का संचार करना चाहिए और जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। कवि ने मधु के प्याला का उदाहरण देकर यह बतलाया है कि प्याला भी एक दिन टूट जाता है और टूट कर मिट्टी में मिल जाता है, परंतु मदिरालय उन टूटे हुए प्याले के लिए पछताता नहीं है। मधु यानी शराब। तो आप लोगों ने देखा होगा कि लोग शराब पीते हैं, वो शराब का प्याला जो होता है वो कैसा होता है, वो किससे बना होता है, मिट्टी से बना होता है। तो वह मिट्टी का प्याला क्या होता है, एक दिन मिट्टी में मिल जाता है। कैसे? टूट कर। जैसे कि आप सोचेंगे कि चलो मिट्टी का प्याला तो आजकल नहीं, कांच का ग्लास है, तो कांच का ग्लास भी टूट जाता है, वह भी मिट्टी में मिल जाता है। तो आप लोगों ने चाय का भी प्याला देखा होगा, तो वो प्याला क्या मिट्टी का बना होता है और वो प्याला भी टूटता है और एक दिन मिट्टी में मिल जाता है। तो कवि यहाँ बताना चाहते हैं कि शराब पीने का जो प्याला है वो मिट्टी का बना होता है, वह भी एक दिन टूट जाता है और टूट करके मिट्टी में मिल जाता है। और इस टूटे हुए प्याले के लिए कभी भी मदिरालय यानी शराब खाना पछताता रोता नहीं है, बल्कि हर दिन हम शराब खाने में क्या देखते हैं, नए प्याले आते हैं और लोग उस प्याला में शराब पीते हैं, पुनः नए प्याले मदिरालय में आ जाते हैं। ठीक इसी प्रकार हमारे जो अत्यंत प्रिय होते हैं वे मृत्यु को प्राप्त कर मिट्टी में मिल जाते हैं। यही प्रकृति का सत्य है, अतः हमें भी रोना चिल्लाना नहीं चाहिए, बल्कि धैर्य के साथ सृष्टि के नियम को स्वीकार करना चाहिए। तो कवि यहाँ बताना चाहते हैं कि प्याले के टूट जाने पर मदिरालय रोता पछताता नहीं है, उसकी रौनक समाप्त नहीं होती है। वहाँ पे पुनः नए प्याले आते हैं और लोग वहाँ शराब पीने जाते हैं और पीते हैं। तो ठीक इसी तरह से हमारे प्रियजन भी हमें छोड़कर चले जाते हैं, हमसे बिछुड़ जाते हैं। दुख तो होता है इस बात का, लेकिन सृष्टि के नियम को मानकर अपनाकर हमें जीवन में आगे बढ़ना चाहिए, जीवन को सुंदर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। कवि ने मिट्टी के प्याले के माध्यम से संसार की नश्वरता की बात कही है। जिस प्रकार शराब पीने का प्याला मिट्टी के बने होते हैं, इसलिए टूट भी जाते हैं। इनका जीवन अत्यंत लघु व कम समय का है। ठीक इसी तरह मनुष्य के बारे में कहा जाता है कि उसका शरीर मिट्टी से बना है और मरकर मिट्टी में मिल जाता है। किसका अंत कब होगा यह कोई नहीं जानता है। तो कवि ने इस कविता में यह भी बतलाया है कि हम सब मनुष्य का शरीर भी कैसा है, नश्वर है, मिट्टी का बना हुआ। जैसे प्याला मिट्टी का बना हुआ है, ठीक हमारा शरीर भी मिट्टी का बना हुआ है। हम सबों की मृत्यु कब होगी, कैसे होगी, हम में से कोई नहीं जानता है। जैसे कबीरदास जी का दोहा है, माली आवत देखी के कलियां करी पुकार, फूली फूली चूनी लई काली हमारी बार। कहने का तात्पर्य यह है कि बगीचा में जो कलियां हैं वह आपस में एक दूसरे से कहती हैं कि माली आया है और आकर के क्या कर रहा है, जो कली फूल बन गई है उसे चुनकर ले जा रहा है। तो इस तरह करके एक एक करके कली जो है एक दिन फूल बनेगी, फूल को माली तोड़कर ले जाएगा। ठीक उसी तरह से हम सबका भी जीवन है। कबीरदास जी के इस दोहे में जीवन की नश्वरता की बात कही गई है कि हम सबका अंत कब होगा, कैसे होगा, हम में से कोई भी नहीं जानता है। कवि ने बतलाया है कि प्याले के प्रति मोह रखने वाले कच्चे हैं, अर्थात जो व्यक्ति सांसारिक वस्तुओं के प्रति मोह रखते हैं वे दुखी व्यक्ति हैं। जो व्यक्ति इस नश्वरता क्षणभंगुरता के सत्य को जानता है उसे कवि ने सच्चा पीने वाला कहा है, क्योंकि वह इस संसार की नश्वरता क्षणभंगुरता को देखकर रोता चिल्लाता नहीं है। वह तो इस सत्य को जानता है कि संसार में कुछ भी स्थायी नहीं है, परिवर्तन ही सृष्टि का नियम है। तो कवि हरिवंशराय बच्चन जी ने इस कविता में कच्चा पीने वाला और सच्चा पीने वाला दोनों के अर्थ को स्पष्ट किया है। कच्चा पीने वाला कौन है? जिस व्यक्ति का मन सांसारिक माया मोह में जकड़ा हुआ है, जो संसार के प्रति माया मोह रखता है, ऐसा व्यक्ति कच्चा पीने वाला है। क्यों है? यदि कोई वस्तु नष्ट हो जाती है तो वह उस वस्तु के लिए क्या करता है? रोता है, दुखी होता है। लेकिन सच्चा पीने वाला कौन है? जो इस सत्य को जानता है कि संसार में कुछ भी स्थायी नहीं है, सब कुछ नश्वर है, सब कुछ नष्ट होने वाला है, क्षणभंगुर है, वह व्यक्ति सच्चा पीने वाला है, क्योंकि वह इस सत्य को जानता है। इसलिए किसी वस्तु के नष्ट हो जाने से वह रोता चिल्लाता नहीं है, बल्कि प्रकृति के नियम को अपनाकर जीवन में आगे बढ़ता है। तो कवि ने ऐसे लोगों को सच्चा पीने वाला कहा है। जो लोग सांसारिक माया मोह आकर्षण के फंदे में बंधे हुए हैं, ऐसे लोगों को कवि ने कच्चा पीने वाला कहा है। इसलिए कवि कहते हैं कि जो समय या बात बीते समय की हो गई है उसे भुलाकर जीवन में आगे बढ़ने में ही मनुष्य की भलाई है। तो कवि ने इस कविता में यह बतलाया है कि यदि हमारे जीवन में कोई दुखद घटना घट जाती है तो हमें उस दुखद घटना को एक बुरा स्वप्न समझकर भूलना चाहिए और जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। इसी में हमारे जीवन की भलाई है। तो यहाँ पर मैंने इस कविता का सारांश को आप लोगों के समक्ष लिखकर प्रस्तुत किया है, तो इसे आप सुनकर अवश्य लिख लें। मैं चाहती हूँ कि आप लोग लिखने का अभ्यास करें। आप मेरे द्वारा बताए गए हर प्रश्न के उत्तर को स्वयं से खुद से लिखें, उसे पढ़ें, उसे समझें और समझते हुए उसे याद करें। तो उम्मीद करती हूँ कि जो बीत गई सो बात गई कविता का सारांश आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें और सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में से शेयर तो जरूर करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।